News18 इंडिया की टीम बेरी पहुंच गई है। महज कुछ दूरी पर है Gaza border से, Gaza की सीमा से बेरी, और hamas के अटैक का ग्राउंड जीरो माना जाता है। देखिए, इस गांव में हम पहुंच चुके हैं। News18 इंडिया की टीम गांव में पहुंच चुके हैं। किस तरह से टोप तोप, बख्तरबंद गाड़ियां, टैंक तैनात किए गए हैं इस गांव में, क्योंकि पहला जो हमला हुआ था ये माना जाता है कि यहीं इसी गांव में प्रवेश करने के लिए गेट तोड़ा था hamas के मिलिटेंट्स ने। 70 मिलिटेंट्स यहाँ घुसे थे और कत्लेआम मचाया था, लेकिन उसके बाद आर्मी पहुंची थी और तमाम hamas के आतंकियों को मार दिया था। यहाँ से कुछ लोगों को होस्टेज भी किया hamas के मिलिटेंट्स ने, लेकिन इस वक्त आप देख सकते हैं पूरा पूरा गांव छावनी में तब, तब्दील हो गया है। किबुज कहते हैं जहां ज्यूज लोग अपने समुदाय में रहते हैं। 1200 से अधिक आबादी है, लेकिन 100 से ज़्यादा लोग यहाँ मारे गए थे। ये देख सकते हैं हमारे पीछे में गांव की स्थिति क्या है। मिलिट्री छावनी में इस तरह की स्थिति यहाँ नहीं होती थी, लेकिन इस वक्त मिलिट्री छावनी में तब्दील हो गया है। अंतर्राष्ट्रीय मीडिया की टीम के साथ News18 इंडिया की टीम भी पहुंची है और किस तरह की तैयारी है, इसे फ्रंटलाइन भी कह सकते हैं, बेरी को फ्रंटलाइन भी कह सकते हैं, जो तैयारी की गई है मिलिट्री की तरफ से, Israel की सेना की तरफ से। और News18 इंडिया आपको यहाँ बीच-बीच में ऊपर में हेलीकॉप्टर गश्त करते नजर आ जाएंगे, उनकी तस्वीरें हमको भी बीच-बीच में मिलती है। धमाके की आवाज़ आती है, मिसाइल की आवाज़ बीच-बीच में आती है, लेकिन यहाँ की तस्वीर क्या है वो हम आपको और कुछ अंदर से दिखा रहे हैं। देख सकते हैं टैंक, धमाके की आवाज़, उसके बीच में News18 इंडिया आपको आप तक पहुंचा रहा है हर वो तस्वीर जो आपके पास पहुंचनी चाहिए। बेरी का नाम सुना होगा, फार आजा का नाम सुना होगा, इसके अलावा फार आजा के अलावा रेम का नाम सुना होगा। ये लोग, ये वो विलेज थे, ये वो किबुज थे जहां सबसे ज़्यादा कत्लेआम किया था। रेम में 260 लोगों से ज़्यादा को मार, मारा था hamas के आतंकवादियों ने। इसके अलावा 100 से ज़्यादा बेरी में मारा था, फार आजा में बहुत लोगों का कत्ल किया था। तो ये स्थिति है, लेकिन एक गांव की स्थिति बता रहे किस तरह से यहाँ टैंक बिछा दिए गए हैं ताकि अब hamas के आतंकवादी यहाँ प्रवेश न कर सके।